अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ शेफ़ ruqaya। आज मैं आपके साथ बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची ज़बरदस्त सी पोटैटो बॉल्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बिल्कुल न्यू है। तो पहले क्रंच चेक कर लें। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़बरदस्त और इतना क्रिस्पी और क्रंची कि मज़ा आ जाएगा। तो सिर्फ हमने इसको बनाया है पोटैटो से और ये बहुत ही ज़बरदस्त बनती हैं, झटपट से बन जाती हैं। बहुत आसान रेसिपी है। क्रिस्प कैसे आएगा, क्रंची कैसे बनेंगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने छः अदद जो है ना आलू ले लिए हैं। इसे अच्छे तरीके से पील ऑफ करके हमने अच्छे तरीके से वॉश कर लेना है। उसके बाद जो है मैंने यहाँ पर इसको आप किसी भी गैजेट वगैरह से इसको श्रेड कर लें और श्रेड आप लोग किसी तरह भी कर सकते हैं। इस तरह से बारीक बारीक श्रेड हो जाएगा। तो हमने जो है ना इसको पानी में रख देना है। इसके ऊपर ठंडा पानी ढाई गिलास डाल दें और इसको भिगो दें एक टेबल स्पून नमक डाल के, वन टेबल स्पून सॉल्ट डालकर इसको भिगो कर आधे घंटे के लिए रख देंगे। आधे घंटे बाद जो है हमने इसको हाथों से बहुत अच्छे तरीके से निचोड़ लेना है ताकि सारा स्टार्च और पानी वगैरह रिमूव हो जाए। उसके बाद हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे, जिसमें हमने ऐड किया यहाँ पर one and half teaspoon black pepper, half teaspoon दड़ा मिर्च, पिसी हुई जिसे लाल मिर्च कहते हैं, और हाफ हाफ टी स्पून ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सूखा धनिया, हाफ़ टी स्पून ही लाल मिर्च पिसी हुई, हाफ़ टी स्पून यहाँ पर ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, वन टीस्पून आप चिकन पाउडर लाजमी से ऐड करेंगे। चिकन पाउडर बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे खटाई मसाला हाफ़ टी स्पून ऐड किया है क्योंकि हमने इसे चटपटा बनाना है साथ में। और one and half teaspoon salt add करें और साथ में यहाँ पर ऑरिगेनो बहुत अच्छा और डिफरेंट टेस्ट देने के लिए वन टीस्पून ऑरिगेनो ऐड किया है। उसके बाद अब हमने क्या करना है, इसके अंदर कॉर्नफ्लावर ऐड करना है। तो one and half table spoon मैंने अभी कॉर्नफ्लावर इसके अंदर ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स किया है। उसके बाद वन टेबल स्पून मज़ीद ऐड करके अच्छे तरीके से हाथों से मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छे अच्छे बाइंडिंग होती रहे। साथ साथ two and half table spoon इसके अंदर कॉर्नफ्लावर चला जाएगा। यहाँ पर चिकन टिक्का मसाला या कोई सा भी फ्लेवर का मसाला ऐड कर सकते हैं। मैंने टू टीस्पून ऐड किया है और टू टीस्पून ही चाट मसाला, जो नॉर्मल चाट मसाला होता है वो ऐड कर दिया। थोड़ा सा धनिया ऐड किया है और यहाँ पर जो है मैंने मैदा ऐड किया टू टेबल स्पून और अभी यहाँ पर वन टेबल स्पून मज़ीद मैदा ऐड करेंगे तो थ्री टेबल स्पून हो जाएगा मैदा। और इसे अच्छे तरीके से बाइंडिंग करना है। और उसके बाद यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ फूड कलर। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, लेकिन कलर बहुत अच्छा आता है। तो ऐड करने के बाद आपने इसको 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि इसके बाद इसकी हम बाइंडिंग बहुत अच्छे से बॉल्स बना सकें। अगर आप फ़ौरन बनाएंगे बॉल्स तो आपके से नहीं बनेंगी, थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे तो बाइंडिंग बहुत अच्छी आ जाएगी। तो आपने सारी बॉल्स बना लेनी है। मैंने सारी बॉल्स बना ली थी। बॉल्स बनाने के बाद ऑयल को गर्म किया ठीक है, ये सारी बॉल्स बन गई थी। ऑयल गर्म हुआ मीडियम टू हाई फ्लेम पर, उसके बाद बिल्कुल लो फ्लेम कर दी और इसके अंदर अब हम इस पोटैटो बॉल्स को ऐड करेंगे। और जब हमने इस बॉल्स को ऐड करना है तो ये खुद ही जो है ना तकरीबन पाँच से छः मिनट सॉरी एक से दो मिनट बाद ये खुद ही ऑयल से ऊपर आ जाएंगी। उसके बाद आपने तीन मिनट तक एक साइड से इसको फ्राई करना है, फिर टर्न करना है, फिर तीन मिनट के लिए दूसरी साइड पे फ्राई करना है। तो टोटल ये छः मिनट में बिल्कुल परफेक्ट जो है ना ये अंदर तक पोटैटो जो है ना बहुत अच्छे से गल भी जाएंगे, पक भी जाएंगे। और आहिस्ता लो फ्लेम होगा ना दम वाली आंच से थोड़ी सी ज़्यादा, तो ये क्रिस्प भी हो जाएंगे। बहुत तेज़ फ्लेम पर ये ऊपर से तो कलर आ जाएगा लेकिन अंदर से कच्चे भी रह जाएंगे क्योंकि इसके अंदर मैदा और कॉर्नफ्लावर है और आलू भी कच्चे हैं। तो हमने क्या करना है, इसको दोनों साइड से अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक आपने इनको फ्राई कर लेना है। और इसको बॉल्स को किसी प्लेट में निकालें और बहुत ज़बरदस्त केचप वगैरह के साथ इसको एंजॉय करें। तो मिलते हैं न्यू recipes के साथ। अल्लाह हाफिज़।